नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं AIIMS Norcet 2022 के रिगार्डिंग क्या कुछ कट ऑफ रह सकती है, इसके अलावा किस रैंक तक सिलेक्शन हो सकता है, पिछले साल किस रैंक तक सिलेक्शन हुआ था, ठीक है, कितनी सीटें थी और एग्जाम का लेवल अब की बार कैसा था, कौन सी शिफ्ट का ज़्यादा हार्ड, कौन सी का ईजी था, ठीक है, एग्जाम कहाँ से आया था, वो सब चीज़ें हम लोग यहाँ पे कवर करेंगे। वीडियो थोड़ा लंबा जरूर होने वाला है, बाकी काफ़ी कुछ इन्फॉर्मेशन आप लोगों को इस वीडियो के अंदर देने वाला हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर बने रहे और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ठीक है। उससे पहले एक छोटी सी चीज़ मैं आप लोगों को बता देता हूँ, अपने जो व्हाट्सअप ग्रुप चल रहे हैं और Telegram Group बना रखा है, उससे आप लोग जुड़ सकते हो। वहाँ पे छोटी छोटी अपडेट है वो मैं डालता रहता हूँ, हालांकि हर चीज़ अपडेट पे वीडियो बनाना संभव नहीं हो पाता, तो मैं वहाँ पे डालता रहता हूँ, ठीक है। तो आप लोग वहाँ पे इनसे जुड़ सकते हो दोनों से, ठीक है। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर आप लोगों को लिंक मिल जाएगा, या फिर आप लोग Haryana nursing students नाम से सर्च भी कर सकते हो टेलीग्राम पे और वो ज्वाइन भी कर सकते हो, ठीक है। सबसे पहले अगर हम लोग AIIMS Norcet 2022 एग्जाम की बात करें तो मॉर्निंग और इवनिंग शिफ्ट के अंदर एग्जाम हुआ था। हालांकि जिस कैंडिडेट का जिस शिफ्ट के अंदर एग्जाम था वो उसी शिफ्ट के एग्जाम को हार्ड बताएगा, ठीक है। हालांकि दोनों एग्जाम सेम ही थे, ठीक है, कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं था। हालांकि डिफरेंस होगा तो वो नॉर्मलाइजेशन के थ्रू कवर कर लिया जाएगा, ठीक है। जिसका एग्जाम हार्ड था तो वो उसको बेनिफिट ही नॉर्मलाइजेशन के थ्रू होने वाला है, कोई इश्यू नहीं है, ठीक है। अब जो नेक्स्ट चीज़ है, जो आप लोगों का एग्ज़ाम है वो कहाँ से आया था, तो इस पर भी काफ़ी कुछ डाउट जो चल रहे हैं वो भी यहाँ पे हम लोग कवर करेंगे। हालांकि देखो बहुत सारी अकेडमियाँ ऐसी हैं या फिर जो एप्लीकेशन वाले हैं वो सभी यही दाया कर, दावा करते हैं कि 100% एग्ज़ाम हमारे वहाँ से आया था, इस टेस्ट सीरीज़ से आया था, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। किसी भी टेस्ट सीरीज़ से कंप्लीट एग्ज़ाम नहीं आया, वही 50-60 या 100 क्वेश्चन मैक्सिमम आप लोग बोल सकते हो कि किसी बुक से आया होगा, ठीक है, क्वेश्चन वाले बुक से, ठीक है, या फिर किसी टेस्ट सीरीज से आया होगा, किसी एकेडमी ने कवर करवा रखी होंगी उनकी जो टेस्ट सीरीज हो रखी होंगी, ठीक है। 100 क्वेश्चन, हालांकि 100 क्वेश्चन दो सौ एग्जाम, 200 क्वेश्चनों का एग्जाम था, तो 100 ही क्वेश्चन आप लोगों को कहीं ना कहीं देखने को मिलेंगे। हालांकि 100 भी नहीं थे, फिर भी 100 आप लोग मान सकते हो एक चीज़ तो, ठीक है। बाकी 100 क्वेश्चन ऐसे थे जिसके कॉन्सेप्ट क्लियर थे, वो कैंडिडेट कवर कर पाया होगा, ठीक है, क्योंकि तर्क टाइप के क्वेश्चन थे, तो जिसके कॉन्सेप्ट क्लियर हैं वही ये सब चीज़ें अच्छे से कर पाया होगा। अगर कोई कैंडिडेट सिर्फ क्वेश्चन पढ़ के गया हो, ठीक है, या फिर कुछ टेस्ट सीरीज ज्वाइन करके कुछ टेस्ट दे के एग्जाम देने के लिए गया हो, तो उसका ज़्यादा कुछ स्कोर मेरे ख्याल से नहीं हो पाएगा इस एग्जाम के अंदर, ठीक है। 2021 के अंदर जो एग्जाम हुआ था वो तो काफ़ी कुछ नॉर्मल सा ही था, आप लोग बोल सकते हो इसको, ठीक है। हालांकि अब की बार उस एग्जाम के मुकाबला किया जाए तो अब की बार थोड़ा सा उससे ज़्यादा हाई लेवल पे था एग्जाम ये, ठीक है।
तो थोड़ा सा लेवल बढ़ा है, ठीक है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि कट ऑफ कम रहेगी, सीट कम हो गई है पिछली बार के मुकाबले। तो वही लगभग आप लोग बोल सकते हो कि सेम ही कट ऑफ। हालांकि देखो जब भी एग्जाम होता है, ठीक है, AIIMS Norcet का, चाहे एग्जाम का लेवल हार्ड हो चाहे ईजी हो, ठीक है, कट ऑफ लगभग सेम ही रहती है, कोई ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है। तो बस यही है कि अगर जो कोई 2023 के लिए प्रिपरेशन कर रहा है नॉर्सेट की, तो उनके लिए यही सजेशन है कि आप लोग जो एनक्लेक्स की बुक है उसको फॉलो कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा टारगेट हाई की बुक को फॉलो कर सकते हो, पी आर यादव को फॉलो कर सकते हो, ठीक है। बाकी ये सब चीज़ें मटेरियल है जो अपना Haryana nursing students नाम से Telegram Group है, ठीक है, वहाँ पे आप लोगों को इन सभी की पीडीएफ है वो मिल जाएंगी। और यहाँ पे आप लोग थोड़ा सा जो किस रैंक तक सिलेक्शन हुआ था, ठीक है, वो इसके अंदर दे रखा है, 2021 वाली है ये, ठीक है, नॉर्सेट 2000 इसका। इसके अंदर टोटली जो एम्स वगैरह है, जिसके अंदर male female category wise totally बता रखा है कि किस रैंक तक सिलेक्शन हुआ था, ठीक है। और टोटली अगर इसमें आप लोगों को कुछ अच्छे से समझ नहीं आ रहा है तो वो भी मैं जो कट ऑफ बताऊंगा उसके साथ साथ कवर करता चलूँगा, तो ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे सिर्फ कट ऑफ के बारे में। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जो जनरल कैटेगरी है, थोड़ा सा मैं आप लोगों को बता देता हूँ, अभी सीट अनाउंस नहीं हुई है, थोड़ा सा एक्सपेक्टेड करना बिना सीट के कट ऑफ कितनी क्या कुछ जाएगी, तो मैं यहाँ पे वो चीज़ नहीं वो एक्सेप्ट करता, ठीक है। थोड़ा ये है कि मेरा आइडिया लगभग साढ़े तीन या चार हज़ार वैकेंसी रहेगी, तो ये कट ऑफ रह सकती है मेरे अकॉर्डिंग, ठीक है। अब उसी के हिसाब से मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि जनरल कैटेगरी की जब ये 2021 की है, ठीक है, और ये सिर्फ अभी मेल की मैं बता रहा हूँ, ठीक है, 2021 की है, ये 2022 की है, ठीक है, ये कट ऑफ रह सकती है, इस रैंक तक हुआ था। यानी कि जनरल कैटेगरी है 2386 जिसकी रैंक थी बॉयज़ के अंदर, ठीक है, उसका सिलेक्शन हो गया था। अब की बार 2100 रैंक तक हो जाएगा और नंबर लगभग 119 से 124 के बीच में जिसके आ रहे हैं उसके चांसेस बन सकते हैं अब की बार भी, ठीक है। ओबीसी कैटेगरी की अगर लोग हम लोग बात करें, 2481 रैंक वाला कैंडिडेट था पिछली बार 2021 में, ठीक है, तो उसका सिलेक्शन हो गया था और 2250 तक अब की बार हो सकता है और 115 से 120 नंबर तक सिलेक्शन होने की उम्मीद है। इसके बाद ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की 4286 जिसकी रैंक थी उसका सिलेक्शन हो गया था, अब की बार 4000 रैंक तक होने की उम्मीद है और 110 से 115 नंबर तक, ठीक है। एससी कैटेगरी की 3868 रैंक तक सिलेक्शन हुआ था, अड़तीस सौ रैंक तक अब की बार भी उम्मीद है। 111 से 116 नंबर तक चांसेस बन सकते हैं आप लोगों के। एस एस टी कैटेगरी की दस हज़ार तेईस रैंक तक हुआ था, पिचानवे सौ तक अब की बार हो सकता है, ठीक है। इसके बाद 105 से 110 नंबर के बीच में अब की बार भी जो कट ऑफ इसकी देखने को आप लोगों को मिल सकती है। अगर हम लोग फीमेल की बात करें, ठीक है, 2022 के अंदर ही इसकी कट ऑफ लगभग ये रहेगी, जिसमें से आप लोगों को अच्छे से बता देता हूँ। जैसे जनरल के अंदर 2021 के अंदर तीन हज़ार आठ सौ सत्तानवे जिसकी रैंक थी, ठीक है, उसका सिलेक्शन हो गया था। अब की बार सैंतीस सौ रैंक जिसकी आ सकती है, ठीक है, उसके चांसेस हैं कि सिलेक्शन हो जाएगा। नंबर हम लोग बात करते हैं एक सौ नौ से एक सौ चौदह नंबर तक सिलेक्शन हो जाएगा जनरल कैटेगरी के अंदर फीमेल कैंडिडेट का। ओबीसी का पाँच हज़ार सोलह तक पिछली बार सिलेक्शन हो गया था, अड़तालीस सौ के अब की बार भी हो जाएगा और एक सौ चार से एक सौ नौ तक चांसेस बन सकते हैं। ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के आठ हज़ार आठ सौ पचानवे तक हो गया था, बयासी सौ तक अब की बार भी चांसेस हैं और अट्ठानवे से एक सौ तीन नंबर तक चांसेस बन सकते हैं। एससी कैटेगरी के चौहत्तर सौ ग्यारह और पिछली बार सिलेक्शन हुआ था और इकहत्तर सौ तक अब की बार भी चांसेस हैं और निन्यानवे से एक सौ चार के बीच में अगर नंबर बन सकते हैं तो इसमें आप लोगों के चांसेस बन जाएंगे, ठीक है। एसटी कैटेगरी की दस हज़ार सात सौ अट्ठाईस तक सिलेक्शन हो गया था, अट्ठानवे सौ तक अब की बार भी चांसेस हैं और तिरानवे से अट्ठानवे नंबर के बीच में अगर बन रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप लोगों के चांसेस हैं, ठीक है। ये मैंने आप लोगों को टोटली बता दिया है। ये वाली जो है वो दो हज़ार इक्कीस के अंदर कट ऑफ रही थी रैंक वाइज, ठीक है, और अब की बार चांसेस ये है कि ये रहेगी, ठीक है। वैकेंसी का ज़्यादा डिफरेंस नहीं मिलेगा, तीन सौ, चार सौ या पाँच सौ वैकेंसी पिछले बार के मुकाबले कम ही मिलेंगी, ठीक है। थोड़ा सा मैं आप लोगों को बता देता हूँ, चार हज़ार एक सौ पैंतीस पिछली बार कैंडिडेट का यहाँ पे टोटली लगे थे जो सिलेक्टेड हुए थे, ठीक है। तो अब की बार भी उम्मीद यही है कि इससे चार सौ या तीन सौ चार सौ ही सीट कम हो, हालांकि ज़्यादा सीट कम ना हो ताकि आप लोगों का सिलेक्शन हो जाए, ठीक है। ये थोड़ा सा मेरा आइडिया था जो कि आप लोगों के साथ मैंने शेयर किया है, ठीक है। इसके अलावा जो भी मटेरियल है, स्टडी मटेरियल नॉर्सेट 2023 के लिए, ठीक है, वो अपने Haryana nursing students नाम से Telegram Group है, वहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोग देख सकते हो। टोटली सभी नोट्स वगैरह हैं, ठीक है, बुक्स वगैरह भी हैं और मतलब सब कुछ मिल जाएगा। जो अपडेट आती रहती हैं वो भी मैं वहाँ पे डालता रहता हूँ, तो उससे आप लोग कनेक्ट हो सकते हो। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।